Welcome back friends, my name is Vikram and today I will talking about आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20। जी हाँ, तो आज का हमारा टॉपिक है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20। जी हाँ, तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हमारे बन सकते हैं या फिर हमारे दिए गए हैं उन सारे क्वेश्चंस के ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। जी हाँ, तो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और साथ ही साथ दोस्तों इस बुक का पीडीएफ लेने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया गया है उस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आर्थिक सर्वेक्षण सर्वेक्षण 2019-20 के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। इसमें पूछे गए सारे ही क्वेश्चन, जी हाँ, तो इसमें पूछे गए या फिर बताए गए सारे क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन, तो किसी को भी स्किप करके भी ना देखें और मैं तो कहूँगा कि इसको अंत तक देखिए और अगर पसंद आता है तो इसको लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। और साथ ही साथ दोस्तों अगर इस वीडियो में कोई सूचना या फिर शिकायत करनी है आपको तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों समय को ना गवाते हुए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। और पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा कैमरा को कर लेते हैं जूम ताकि हमारा आपको जो भी मैटर है वो क्लियरली दिख जाए, ताकि कोई भी शिकायत का मौका ना रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो हमारा पहला क्वेश्चन यानी पहला पॉइंट में कहा जा रहा है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 बजट से एक दिन पूर्व संसद में प्रस्तुत हुआ। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आर्थिक सर्वेक्षण कब पेश हुआ, तो एक दिन पूर्व। जी हाँ तो एक दिन पूर्व, बजट पेश होने से एक दिन पूर्व। हमने बजट का वीडियो अपलोड कर रखा है, आप चाहें तो हमारे चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो एक दिन पूर्व पेश हुआ, पहले पेश हुआ और कहाँ पेश हुआ, तो संसद में इसको प्रस्तुत किया गया। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट जो है कहा जा रहा है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 का डॉक्यूमेंट। जी हाँ, तो डॉक्यूमेंट लेवेंडर रंग से मुद्रित था। जी हाँ, तो इसका जो डॉक्यूमेंट है उसका कलर, जी हाँ, तो इसका कलर जो है वो लेवेंडर, जी हाँ, तो लेवेंडर कलर से मुद्रित था। जी हाँ, तो मुद्रित था। और यह वही रंग है जिसपे जो है हंड्रेड का नोट यानी कि सौ रुपए का नोट आधारित था, ये उसी कलर से प्रिंटेड है। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट में जो है कहा जा रहा है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 वित्त मंत्रालय के प्रमुख आर्थिक सलाहकार कृष्णमूर्ति बी सुब्रमण्यम के निर्देश में तैयार हुआ। जी हाँ तो इसका जो प्रमुख ये जो सर्वेक्षण है ये किसके निर्देश के अनुसार तैयार हुआ? तो वित्त मंत्रालय। जी हाँ तो वित्त मंत्रालय के प्रमुख आर्थिक सलाहकार कृष्णमूर्ति बी सुब्रमण्यम। जी हाँ तो यहाँ से एक और क्वेश्चन निकल के आ रहा है कि हमारे वित्त मंत्रालय के प्रमुख सलाहकार कौन है? तो कृष्णमूर्ति बी सुब्रमण्यम, जिन्होंने, जिनके निर्देश पे जो है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 तैयार किया गया था। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तुम्हारा अगला पॉइंट है आर्थिक सर्वेक्षण। जी हाँ तो आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत करते हुए तीन महत्वपूर्ण पुस्तकों का विवरण किया गया। जी हाँ तो तीन महत्वपूर्ण पुस्तकों का विवरण किया, वो कौन कौन से हैं? तो एक था कौटिल्य का अर्थशास्त्र। जी हाँ तो एक था कौटिल्य जिसको विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, उनका अर्थशास्त्र। और दूसरा था थिरुवल्लुवर। जी हाँ तो थिरुवल्लुवर के थिरुकुरल। जी हाँ तो थिरुकुरल। और तीसरा जो है एडम एडम स्मिथ के in inquiry into into the nature and causes of wealth and nation. इन तीन पुस्तकों का जो है इसमें क्या किया गया था? तो विवरण दिया गया था। तो चलते हैं आगे की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहा जा रहा है आर्थिक सर्वेक्षण। जी हाँ तो आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 का विषय क्या था? जी हाँ तो विषय यानी कि इसका सब्जेक्ट क्या था? तो वेल्थ क्रिएशन। जी हाँ तो वेल्थ क्रिएशन जो था आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 का प्रमुख विषय था। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, अगले पॉइंट की ओर। तुम्हारा अगला पॉइंट है आर्थिक सर्वेक्षण। जी हाँ तो आर्थिक सर्वेक्षण का विषय, जी हाँ तो आर्थिक, सॉरी दोस्तों, आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार किन किन चीजों में इजाफा किया गया? तो पहला था <coughs> वर्ष 2019-20 में कृषि क्षेत्र में, जी हाँ तो कृषि क्षेत्र में वृद्धि 2.8 परसेंट। जी हाँ तो कृषि क्षेत्र में जो वृद्धि हुई या फिर होगी वो 2.8 प्रतिशत है। और उसके बाद जो है औद्योगिक विकास, जी हाँ तो औद्योगिक विकास कितना हुआ? तो औद्योगिक विकास का परसेंटेज जो है 2.5 प्रतिशत। और सेवा क्षेत्र, जी हाँ तो सेवा क्षेत्र में वृद्धि कितनी हुई? तो सेवा क्षेत्र में वृद्धि 6.9 प्रतिशत। जी हाँ तो जो कि बहुत ही बड़ा एक आंकड़ा माना जा रहा है, कितना? 6.9 प्रतिशत यहाँ पे देखा गया इजाफा। चलते हैं अगले पॉइंट्स की ओर। तुम्हारा अगला पॉइंट जो है कुछ इस प्रकार से है। जी हाँ तो कहा जा रहा है वर्ष 2000, जी हाँ तो वर्ष 2019-20 में थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित महंगाई रही, तो कितनी प्रतिशत रही? तो फाइव प्रतिशत। जी हाँ तो थोक मूल्य सूचकांक पर, जी हाँ तो ध्यान देने वाली बात है, थोक मूल्य सूचकांक पर कितनी रही? तो वन पॉइंट फाइव प्रतिशत रही। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट है वर्ष 2019 में, जी हाँ तो वर्ष 2019 में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की महंगाई रही। जी हाँ तो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, जी हाँ तो बहुत ही महत्वपूर्ण, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की महंगाई कितनी रही? तो 4.1 परसेंट। जी हाँ तो 4.1 परसेंट रही। यहाँ पे कुछ थोड़ा सा आंकड़ा दिया गया है, अप्रैल दो अप्रैल दिसंबर 2019 का औसत आंकड़े के आधार पर सीपीआई और डब्ल्यूपीआई का मूल्यांकन। ये जो मूल्यांकन था वो सीपीआई और डब्ल्यूपीआई का मूल्यांकन था। चलते हैं अगले पॉइंट्स की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट जो है कहा जा रहा है आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार नया स्टार्टअप के विकास में भारत का तीसरा स्थान रहा। जी हाँ तो आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार स्टार्टअप के विकास में, ध्यान देने वाली बात है, स्टार्टअप के विकास में भारत का स्थान कौन सा था? तो भारत का स्थान तीसरा था। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट में जो है कहा जा रहा है भारत का सबसे बड़ा, जी हाँ तो भारत का सबसे बड़ा तीन व्यापारिक साझेदार देश कौन कौन सा है? तो तीन साझेदार देश कौन सा है? सबसे बड़ा जो है अमेरिका, उसके बाद आता है चीन और उसके बाद संयुक्त अरब अमीरात। जी हाँ तो एक नंबर पे है अमेरिका, दो नंबर पे चीन और तीन नंबर पे संयुक्त अरब अमीरात है। ये व्यापारिक साझेदारों की सूची है जो सबसे तीन बड़े देश है। चलते हैं अगले पॉइंट्स की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट्स में कहा जा रहा है, जी हाँ तो अगला पॉइंट में भारत के सर्वाधिक व्यापार घाटा किस देश के साथ हुआ? जी हाँ तो भारत का जो सर्वाधिक व्यापार घाटा जो है वो किस देश के साथ हुआ? तो चीन के साथ। जी हाँ तो चीन के साथ हमारा जो है सबसे ज्यादा व्यापार घाटा हुआ भारत सरकार का, और कितना हुआ? तो 35.32 अरब डॉलर। जी हाँ तो 35.32 अरब डॉलर जो है वो भारत को घाटा हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो है कहा जा रहा है भारत का, जी हाँ तो भारत का सर्वाधिक व्यापार अधिकव्य किस देश के साथ हुआ? जी हाँ तो भारत का सर्वाधिक अधिकव्य यानी कि सबसे अधिक मुनाफा जो है किस देश के साथ हुआ? तो अमेरिका के साथ में। जी हाँ तो अमेरिका के साथ में सबसे अधिक व्यय हुआ है यानी कि फायदा हुआ है। तो कितना हुआ है? तो टेन पॉइंट नाइन वन अरब डॉलर। जी हाँ तो टेन पॉइंट नाइन वन अरब डॉलर जो है वो भारत को फायदा हुआ है किससे? तो अमेरिका के साथ में। तो चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट जो है कहा जा रहा है भारत को, जी हाँ तो भारत को 2025 तक पांच ट्रिलियन, जी हाँ तो पांच ट्रिलियन डॉलर की व्यवस्था बनाने में बुनियादी ढांचे के विकास में कितना खर्च करने का लक्ष्य रखा गया है? जी हाँ तो, तो पांच मिलियन ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए, बुनियादी ढांचे के लिए कितना खर्च करने का निश्चय किया गया है? तो 1.5 सॉरी 1.4 ट्रिलियन डॉलर। जी हाँ तो 1.4 ट्रिलियन डॉलर जो है वो खर्च करने का अनुमान रखा गया है, यानी कि इसका लक्ष्य रखा गया ताकि हमारा जो है आर्थिक व्यवस्था जो है वो 5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच सके। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है पिछले पांच वर्षों में, जी हाँ तो पिछले पांच वर्षों में पशुपालन के क्षेत्र में वृद्धि। जी हाँ तो पिछले पांच वर्षों में जो है पशुपालन के क्षेत्र में वृद्धि कितनी हुई? तो 7.9 परसेंट। जी हाँ तो 7.9 परसेंट जो है वो पशुपालन के क्षेत्र में वृद्धि हुई। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार वन और वृक्ष, जी हाँ तो वन और वृक्ष क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि कम से क्रमशः है कहाँ? तो सर्वाधिक वृद्धि जो है वो कर्नाटक में, उसके बाद आंध्र प्रदेश, उसके बाद जो है जम्मू कश्मीर में। जी हाँ तो ध्यान देने वाला बात है कि वन और वृक्ष क्षेत्र में, जी हाँ तो वन और वृक्ष क्षेत्र में सबसे अधिक कहाँ कहाँ विकास हुआ है? तो एक नंबर पे कर्नाटका, दो नंबर पे आंध्र प्रदेश और तीन नंबर पे है आपका जम्मू कश्मीर। जी हाँ तो जम्मू कश्मीर। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार वन और वृक्ष क्षेत्र में सर्वाधिक कमी। जी हाँ तो ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पढ़े थे हम लोग अगले पहले क्वेश्चन में पढ़े वृद्धि और उसके बाद है कमी। तो कमी किस किस राज्यों में हुई है सर्वाधिक? तो सबसे ज्यादा कमी हुई है मणिपुर में, उसके बाद मेघालय और उसके बाद आता है आपका अरुणाचल प्रदेश। जी हाँ तो सबसे अधिक हुआ कमी मणिपुर, उसके बाद मेघालय, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश। और वृद्धि देखा जाए तो वृद्धि कर्नाटका में सबसे ज्यादा, उसके बाद आंध्र प्रदेश, उसके बाद जम्मू कश्मीर। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है, अगला पॉइंट कहा जा रहा है ग्रामीण क्षेत्र में, जी हाँ तो ग्रामीण क्षेत्र में आय का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत पशुपालन है। जी हाँ तो सबसे बड़ा क्षेत्र जो है वो दूसरा, यहाँ पे ध्यान देने वाला बात है, ग्रामीण क्षेत्रों का आय का जो सबसे बड़ा दूसरा जो स्रोत है वो पशुपालन है। और पहले नंबर पर कृषि को रखा गया है। जी हाँ तो पहले नंबर पर कृषि को रखा गया है और दूसरे नंबर पर पशुपालन को। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट है ग्रीन ब्रांड। जी हाँ तो ग्रीन ब्रांड के उभरते हुए बाजार की श्रेणी में भारत का स्थान। जी हाँ तो ग्रीन ब्रांड, ध्यान देने वाली बात है कि ग्रीन ब्रांड, ग्रीन ब्रांड का जो उभरते हुए बाजार में भारत का स्थान जो है वो कितना है? तो दूसरा है। जी हाँ तो भारत का स्थान दूसरा। और प्रथम नंबर पर कौन आता है? तो प्रथम नंबर पर चीन आता है। जी हाँ तो हमारा चीन जो है वो प्रथम नंबर पर आता है। तो चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट है, जी हाँ तो हमारा अगला पॉइंट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जी हाँ तो हमारा अगला पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कहा जा रहा है विश्व की, जी हाँ तो विश्व की सबसे बड़ी पांच अर्थव्यवस्था वाला देश जीडीपी के अनुसार। जी हाँ तो विश्व का सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था वाला देश जो कि जीडीपी के अनुसार हम देख लेते हैं। हमने पिछली वीडियो में भी देखा था, बजट वाले में देखा था, लेकिन यहाँ हम फिर से देखेंगे। तो अमेरिका सबसे पहले नंबर पे कहाँ है? तो अमेरिका है। जी हाँ तो सबसे पहले नंबर पे अमेरिका है, जो कि फोर ट्रिलियन डॉलर का अर्थव्यवस्था वाला देश है। और उसके बाद है चीन, जिसकी अर्थव्यवस्था कितनी है तो 14.1 ट्रिलियन डॉलर। जी हाँ, तो चीन है दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे है जापान, जिसकी अर्थव्यवस्था कितनी है 5.2 ट्रिलियन डॉलर। उसके बाद आता है जर्मनी। जी हाँ, तो उसके बाद आता है जर्मनी, जिसका अर्थव्यवस्था 3.9 ट्रिलियन डॉलर है। उसके बाद हमारा आता है भारत, जो कि पांचवें नंबर पे है। जी हाँ, तो पांचवें नंबर पे है, जिसका अर्थव्यवस्था कितनी है तो 2.9 ट्रिलियन डॉलर। जी हाँ, तो 2.9 ट्रिलियन डॉलर। तो यहाँ से एक क्वेश्चन बन रहा है कि कब तक, यानी कि इसको पांच ट्रिलियन डॉलर, जी हाँ, तो पांच ट्रिलियन डॉलर बनाने के लिए भारत सरकार ने कितने खर्च करने का एक लक्ष्य रखा है, तो 1.4 ट्रिलियन डॉलर खर्च करने का लक्ष्य रखा है, ताकि हमारा अर्थव्यवस्था जो है वो 5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाए। तो चलेंगे अगले पॉइंट की ओर। तो अगला पॉइंट जो है कहा जा रहा है आर्थिक सर्वेक्षण। जी हाँ, तो आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार किस कंपनी ने 50 से अधिक महिला कर्मचारी हैं? जी हाँ, तो किस कंपनी में 50 से अधिक महिला कर्मचारी हैं तो उन तो उनके बच्चों को सुविधा के लिए क्रेचे, जी हाँ, तो क्रेचे बनाने का अनिवार्य है। जी हाँ, तो क्रेचे बनाने का अनिवार्य है। तो चलते हैं अगले पॉइंट्स की ओर। तो अगला पॉइंट जो है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार 2014 से 18 के बीच नई कंपनी बनाने का विकास दर कितना है? जी हाँ, तो नई कंपनी बनाने का विकास दर कब से कब, तो 14 से 18 के बीच। तो इसका जो विकास दर जो है वो 12.2 परसेंट है, यानी कि बारह पॉइंट दो प्रतिशत। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट जो है कुछ इस प्रकार से है, विश्व की कुल निर्यात। जी हाँ, तो विश्व की कुल निर्यात भारत में, भारत के निर्यात का हिस्सा है। जी हाँ, तो विश्व का जो कुल निर्यात है उसमें भारत का हिस्सा कितना है? जी हाँ, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है विश्व की कुल निर्यात में भारत का निर्यात का हिस्सा कितना है। तो भारत का निर्यात का हिस्सा जो है one point six four percent है। जी हाँ, तो यानी कि एक दशमलव सिक्स छह चार परसेंट है, जो कि बहुत ही नगण्य है। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तुम्हारा अगला पॉइंट है आर्थिक समीक्षा 2019-20। जी तो आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार बेरासी प्रतिशत लोग भारत में लघु एवं सीमांत किसान है। जी हाँ, तो ध्यान देने वाली बात है, लघु और सीमांत किसानों का प्रतिशत भारत में कितना है तो 82 परसेंट। जी हाँ, तो लघु और सीमांत किसानों का जो परसेंटेज है भारत में वो 82 परसेंट है। तो चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तो हमारा अगला पॉइंट जो है वो कुछ इस प्रकार से है, आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार भारत के जीडीपी में माल एवं सेवाओं, जी हाँ, तो माल एवं सेवाओं का आयात का हिस्सा कितना है? जी हाँ, तो माल एवं सेवाओं का आयात का हिस्सा जो है जीडीपी के अनुसार भारत का कितना है तो 21.
टू परसेंट। जी हाँ तो twenty one point two percent है। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तुम्हारा अगला पॉइंट जो है कहा जा रहा है आर्थिक समीक्षा। जी हाँ तो आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार वर्ष 2019 में भारत के जीडीपी में, जी हाँ तो भारत के जीडीपी में माल एवं सेवाओं का निर्यात कितना है? तो निर्यात जो है 18.4 परसेंट है। जी हाँ तो 18.4 परसेंट। और जो है आयात कितना था? तो आयात था 21.2 परसेंट। और निर्यात कितना है? तो 18.4 परसेंट, जो कि हमारा निर्यात कम है और आयात ज़्यादा है, इसीलिए हमारा, हमारी सरकार जो है वो घाटे में चलती है। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। तुम्हारा अगला पॉइंट जो है कुछ <coughs> कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है, आर्थिक समीक्षा के अनुसार वर्ष 2019-20 में किस उद्योग के उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है? जी हाँ, तो किस उद्योग के उत्पादन, जी हाँ तो कौन से उद्योग के उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि दर दर्ज की गई है? तो जो है वो आपका उर्वरक उद्योग में। जी हाँ तो उर्वरक उद्योग में जो है सर्वाधिक वृद्धि दर दर्ज की गई है। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तुम्हारा नेक्स्ट पॉइंट जो कहा जा रहा है आर्थिक समीक्षा 2019-20 में थालीनामिक्स, जी हाँ तो थालीनामिक्स की अवधारणा प्रस्तुत की गई। जी हाँ तो थालीनामिक्स की अवधारणा प्रस्तुत की गई, जिसके अनुसार क्या किया जाता था? तो उसके अनुसार वर्ष 2006 से 7 से 6 से 7 से और 19 से 20 तक शाकाहारी थाली खरीदने का कीमत में 21 परसेंट, सॉरी दोस्तों 29 परसेंट की कमी गई। जी हाँ तो कमी की गई शाकाहारी थाली। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, शाकाहारी थाली खरीदने पर 29 परसेंट की कमी की गई। और मांसाहारी था, थाली खरीदने में, जी हाँ तो मांसाहारी थाली खरीदने में 18 परसेंट की कमी की गई। शाकाहारी में कितनी कमी की गई? तो 29 परसेंट। और मांसाहारी में कितनी कमी की गई? तो 18 परसेंट। जी हाँ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा था। तो चलते हैं आगे की ओर। तो आगे जो है हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉक्स दिया गया है, जो कि आर्थिक समीक्षा 2019-20 के महत्वपूर्ण आंकड़ों को दिया गया है। तो सबसे पहले देखेंगे आंकड़ों में दिया गया है राजकोषीय घाटा। जी हाँ तो, तो हमारा राजकोषीय घाटा जो है जीडीपी के अनुसार कितना है? जी हाँ तो जीडीपी के अनुसार या फिर जीडीपी का तो 3.3 परसेंट। जी हाँ तो 3.3 परसेंट जो है वो राजकोषीय घाटा है। आगे चलते हैं, आगे है राजस्व घाटा। जी हाँ तो राजस्व घाटा कितना हुआ है? तो जीडीपी का तो 2.3 परसेंट। जी हाँ तो 2.3 परसेंट जो है वो राजस्व घाटा है। अब है चालू खाता घाटा। जी हाँ तो चालू खाता का घाटा कितना हुआ? तो जीडीपी का जो है 1.5 परसेंट घाटा हुआ है। जी हाँ तो 1.5 परसेंट चालू खाता का घाटा हुआ। चलते हैं प्राथमिक घाटा की ओर। तो प्राथमिक घाटा कितना हुआ है? तो जीडीपी का जो है 0.1 परसेंट जो है वो प्राथमिक घाटा हुआ है। और आगे की ओर बढ़ते हैं तो आगे हमारा दिया गया है वित्तीय वर्ष 2019-20 में जीडीपी में वृद्धि कितनी हुई। जी हाँ तो जीडीपी में वृद्धि कितनी हुई? तो वृद्धि हुई है 5 परसेंट। जी हाँ तो वृद्धि हुई है जीडीपी में 5 प्रतिशत। और आगे है वित्तीय वर्ष 2020-21 में जीडीपी वृद्धि। जी हाँ तो वित्तीय वर्ष यानी कि आने वाले वर्ष में वृद्धि का लक्ष्य कितना रखा गया है? तो सिक्स से सिक्स पॉइंट फाइव प्रतिशत। जी हाँ, तो अनुमानित है ये, यानी कि 2020-21 में जीडीपी की वृद्धि दर रखी गई है सिक्स से सिक्स पॉइंट फाइव प्रतिशत। आगे चलते हैं, आगे है विदेशी मुद्रा भंडार। जी हाँ, तो विदेशी मुद्रा भंडार जनवरी 2020 तक कितना था? तो four hundred sixty one point two billion dollar. जी हाँ, तो ये चार सौ इकसठ पॉइंट दो बिलियन डॉलर हमारा जो है विदेशी मुद्रा का भंडार था। तो कब तक? तो जनवरी 2020 तक। आगे चलते हैं विदेशी ऋण। जी हाँ, तो विदेशी ऋण सितंबर तक कितना था? तो विदेशी ऋण सितंबर तक जो था वो पाँच सौ संतावन पॉइंट फाइव मिलियन डॉलर। जी हाँ, तो सर दोस्तों फाइव बिलियन डॉलर था, जो कि एक बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। चलते हैं आगे की ओर। तो हमारा आगे जो है कहा जा रहा है सेवा क्षेत्र का योगदान। जी हाँ, तो इनमें सेवा क्षेत्र का कितना योगदान है? तो सेवा क्षेत्र का योगदान जो है 57.8 प्रतिशत। जी हाँ, तो सेवा क्षेत्र का योगदान 57.8 प्रतिशत। और आगे की ओर है उद्योग क्षेत्र का योगदान। जी हाँ, तो उसमें उद्योग क्षेत्र का कितना योगदान था? तो उद्योग क्षेत्र का योगदान जो था 28.3 परसेंट था। तो हमारा अगला है, जी हाँ, तो हमारा आगे बोला जा रहा है कृषि क्षेत्र का योगदान। तो कृषि क्षेत्र का योगदान कितना था? तो 13.3 परसेंट। जी हाँ, तो 13.3 परसेंट। तो दोस्तों आप लोग बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। और जिन लोगों ने हमारे चैनल Study WiFi GKki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और दोस्तों इस बुक का पीडीएफ, जी हाँ, तो इस बुक का पीडीएफ खरीदने के लिए, जो कि इस बुक का नाम है इदुटेरिया, जी हाँ, तो इदुटेरिया, इस बुक का पीडीएफ खरीदने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करके आप बुक का पीडीएफ बिल्कुल खरीद सकते हैं। इस बुक का अगर प्राइस देखा जाए तो 95 रुपीज है। जी हाँ, तो इस बुक का प्राइस जो है वो 95 रुपीज है, लेकिन हम आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मात्र 20 रुपए में इसको प्रोवाइड कर रहे हैं। जी तो मात्र 20 रुपए में प्रोवाइड करना कर रहे हैं। आप चाहें तो खरीद सकते हैं, नहीं तो आप जनरल शॉप पे इस बुक को जाकर खरीद सकते हैं आसानी तो से। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगले वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वह है भारत सरकार के प्रमुख रिपोर्ट। जी हाँ, तो हमारा अगला टॉपिक है भारत सरकार के प्रमुख रिपोर्ट। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।